अलबकालिन विस्तारक पर्शिक्षन शिवर का कुर्खेतर लोग सभा का यहां योजन है और पूरे हरियना प्रदेश के अंदर ये 10 की 10 लोग सभा के अंदर हमारे अलबकालिक विस्तारक उनके पर्शिक्षन 9 और 10 तारीको 10 और 11 दो फेसिस के अंदर पूरी 10 की 10 लोग सभा के अंदर लगभग 6,000 के करीब में हमारे अलब कालिक विस्तारक वो नीचे बुथों को पर जा करके आदनिया प्रधान मंत्री नरेदर मुद्दी जी के जो कारियां जो उन्होंने काम किये हैं उनको लेकर के और जो आदनिया मनुहरलाल जी के नेत्रितों के अंदर सरकार चल संगठनात्म क्रूप से संगठन नीचे और मजबूत हो इसको लेकर के अलकालिक विस्तारक ये नीचे बूत को पर जाएंगे तांकि 2024 के अंदर तस की दस लोक सभा की सीटे बड़े मेंडर से जीप करके आदनिया नरेंदर मोती जी को तीसरी बार देश का प्रधान मंत्री बनाइए जिसतरा लोक सभा की जिम्मेदार युवा हों के आज दिइन zaw कन्दे लेगे जितने के लिए बिए और में बीगे को पर जोगी जब्मेदार और में पर घृत उन सब बातों को लेकर के नीचे संगतनात्मा क्रूप से उसको मजबूत करने का काम करें जी ट्वंटी दिली में हो रहा है कि आप रहेंगे तमाम देखिया यह देश के लिए बड़े सबहग्या की बात है देश के 140 क्रोड लोगों के लिए यह सबहग्या की बात है कि भारत क को यह पहली बार जी ट्वंटी की अध्यक्सता करने का अवसर मिला है और आदनिया नरेंदर मौदी जी के नेत्रितों में इसका एक बड़ा लाब पूरा विसव वन अर्थ वन अर्थ और वन नेशन उसको लेकर के पूरा विसव एक धरती है और हम मिलकर के काम करें उसको लेकर के उसके बहुत सारे ऐसे कारिया है जो समस्या है विसव के अंदर चाहे परेवान की समस्या है उन समस्याओं को लेकर के उसको पर डिसकस होगा और पूरी दुनिया एक परिवार की तरह है पूरी दुनिया आपस में मिलकर के रहे उसका एक बड़ा लाब मिलने वाला और ये हमारे लिए गरव की बात है कि दुनिया के बड़े दिगज नेता आज भारत के अंदर आ रहे हैं इस G20 के माध्यम से बड़ा लाव देश को मिल लगा है कि हमेजी 20 उनके जो मलिकार जुन खड़के कावरिस के अध्यक्स हैं उनको नहीं बलाये गए रात्री बहुत से अलग किया गया है वो कह रहे है कि दलित निता है अपमान किया गया देखिए राहुल गांदी को मेरे ख्याल से कोई ज्यादा समझ नहीं है अगर उनको समझ होत हैं कि उन्होंने बड़े दिल से इतना बड़ा आयोजन हो रहा है यह पहली बात देश ने बड़े आयामों को छुआ है दुनिया के अंदर अगर हम देखें आज सबसे बड़ा जिसके अंदर G20 का समागम हो रहा है वो जो मंडपम है वो दुनिया का सबसे बड़ा है दुन प्रणिया का सबसे उंचा पुल भारत के अंदर है आज इन नौ वरसों के अंदर नरेंदर मोटी की के नेतरतों में भारत ने एक उंचे आयामों को छुआ है और इन लोगों ने सहयो करना चाहिए आज ग्रीव एक्ति तक लोगों तक लाप पहुंचाने का काम नरेंदर मोट इस परकार की विपक्स की भूमी का भी नहीं होनी चाहिए उसके अंदर भी कुछ साथ सर्य यूपी में विधान सबतनाव था बीजेपी उसको जीत नहीं पाई पड़ी स्टेट है योगी जी बड़े लोग प्रियन एता है तो कहीं नहीं देखिए भारतिया जनता पार्ट भी तीन सित्ते जीती है